आज के इस वीडियो में हम लोग स्ट्रिंग से रिलेटेड कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस देखेंगे। बेसिकली स्ट्रिंग के इस प्रैक्टिस सेट की सहायता से हम लोग स्ट्रिंग के बारे में कुछ चीज़ें समझेंगे और आप लोग को पता चलेगा कि किस तरह से चीज़ों को एक्सप्लोर करके चीज़ें सीखी जाती हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और अपने जो Strings के बारे में सीखा है उसको अप्लाई करते हैं। Let's get started. So guys, आज हम लोग बात करेंगे चैप्टर फोर के प्रैक्टिस सेट की, जिसमें कि हम स्ट्रिंग से रिलेटेड जो जो कॉन्सेप्ट हमने सीखे हैं उनको प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो यहाँ पर जल्दी से मैं सबसे पहले तो खोल दूंगा चैप्टर फोर के प्रैक्टिस सेट को। पहला क्वेश्चन देखो, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। What will the following print in JavaScript. JavaScript में निम्न लाइन क्या प्रिंट करेगी ये आप लोगों को बताना है। सिंपल मैंने कंसोल लॉग लिखा है, एच ए आर लिखा है, बैक स्लैश डबल कोट लिखा है और डॉट लेंथ। मैं चाहता हूँ आप इस वीडियो को पॉज करें और मुझे नीचे कमेंट में बताएं, क्योंकि अगर आपने नहीं बताया तो मैं मान जाऊँगा बुरा, ठीक है। तो इसलिए मुझे कमेंट्स में बताओ कि भाई ये क्या प्रिंट करेगी। सिर्फ पहले क्वेश्चन के लिए ऐसा कर रहे हैं क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोग मुझे बताओ, वो नंबर कमेंट में लिखो कि भाई वो नंबर क्या होगा जो ये प्रिंट करेगा, फर्स्ट वाला क्वेश्चन। तो मैं वेट कर रहा हूँ आपके कमेंट्स का और मैंने वेट बंद कर दिया अब, और मैं जल्दी से यहाँ पर Repl में अपनी क्वेश्चन नंबर वन जो है वो सॉल्व करूँगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं चैप्टर फोर प्रैक्टिस सेट लिख देता हूँ और अब यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ कि क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व करूँगा। तो क्वेश्चन नंबर वन सिंपली क्या है कि जो मेरी स्ट्रिंग है उसकी लेंथ को ये बताएगा। मैं एस टी आर रख देता हूँ अपनी स्ट्रिंग का नाम, और मैं यहाँ पर लिखता हूँ let S T R is equal to Harry, और इसमें शायद एक बैक स्लैश डबल कोट है, if I am not wrong, H A R है बस, और बैक स्लैश डबल कोट है, ठीक है। तो बैक स्लैश कहाँ होता है आपका? ऊपर होता है, बैक स्पेस के जस्ट लेफ्ट साइड पे, ठीक है। तो इसकी जो लेंथ होने वाली है, sorry double quote not N, double quote, back slash double quote, come on यार क्या चल रहा है ये। हाँ, तो एक दो तीन चार पाँच की बजाय चार होगी। क्यों होगी चार? उसका रीज़न ये है कि ये एक कैरेक्टर होता है, ये सिर्फ एक कैरेक्टर होता है, ये एक एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर है, ये एक कैरेक्टर के तौर पर गिना जाता है और इसीलिए ये जो चीज़ प्रिंट करेगी वो होगी क्या, वो हमारे पास एक कैरेक्टर के तौर पर इसको काउंट करेगी और चार प्रिंट करेगी JavaScript, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, explore the include starts with and ends with, ठीक है। अब देखो यार मैं क्या करूँगा, मेरा तरीका थोड़ा सा अलग है, ठीक है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। आप लोग गूगल सर्च करना, एम डी एन सर्च करना, ठीक है, कुछ इस तरह से लिखना M D N includes JavaScript, ठीक है। तो ये जो इंक्लूड्स है, स्ट्रिंग का इंक्लूड्स फंक्शन है, एरे का भी होता है, तो स्ट्रिंग वाला हमें चाहिए, ठीक है। एरे भी पढ़ेंगे हम लोग, अभी हमने पढ़ा नहीं है। तो यहाँ पर देखो इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको एक्सप्लोर करने के लिए क्यों ना मैं इस एग्जाम्पल को ही चेप लूँ और थोड़ा सा आलसी बन जाऊँ, ठीक है। तो एक सेंटेंस दिया हुआ है इन्होंने, word is equal to fox, और यहाँ पर टेम्पलेट लिटरल का इस्तेमाल किया हुआ है, ठीक है। फिर यहाँ पर देखो इन्होंने टेम्पलेट लिटरल के साथ साथ टर्नरी ऑपरेटर का भी इस्तेमाल किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली क्या है कि अगर वर्ड इंक्लूड होता है फॉक्स यहाँ पर तो इज़, नहीं तो इज़ नॉट, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये इन्होंने कितना शातिर दिमाग लगाकर इस वेरिएबल को बनाया है। सिंपल ये कह रहा है कि यार अगर सेंटेंस में वर्ड है तो इज़ प्रिंट करो, वरना इज़ नॉट प्रिंट करो। तो डॉट इंक्लूड्स क्या करता है, डॉट इंक्लूड्स ट्रू रिटर्न करता है अगर, अगर आपका जो वर्ड है वो है आपके सेंटेंस में। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, इस तरह से इसको प्रिंट करूँगा। और मैं बस आप लोग को ये दिखाना चाहता हूँ कि जो डॉट इंक्लूड्स होता है वो ट्रू या फॉल्स रिटर्न करता है। अगर मैं इसको फॉक्स टू कर दूँ तो फॉक्स टू तो नहीं है ऊपर वाली स्ट्रिंग में, तो डॉट इंक्लूड्स फॉल्स रिटर्न करेगा, जैसे कि आप देख सकते हो। थोड़ा सा और टाइम आप लोग इस पर बिताओ, एक एक सेंटेंस पढ़ो। बहुत सारे लोग कहते हैं यार हमें समझ में थोड़ा सा देर से आता है, तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हो, एक एक सेंटेंस ध्यान से देखो, मैं क्या कह रहा हूँ उसको दो बार सुनो और आपको डेफिनेटली समझ में आएगा यार। स्टार्टिंग में आप लोग को दिक्कत होगी अगर आप लोग एब्सोल्यूट बिगिनर के तौर पर इस Playlist को स्टार्ट कर रहे हो, लेकिन अगर आप किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से आ रहे हो तो शायद आप लोगों को थोड़ी बहुत ईज हो। विद that said हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और स्टार्ट्स विथ और एंड्स विथ भी आप लोगों को जो है एक्सप्लोर करना है। स्टार्ट्स विथ क्या करेगा? स्टार्ट्स विथ सिंपली ये करेगा कि यार अगर कोई स्ट्रिंग स्टार्ट हो रही है एक पर्टिकुलर स्ट्रिंग से तो ट्रू रिटर्न करेगा, वरना फॉल्स रिटर्न करेगा। एंड्स विथ का भी वही कहानी है, ठीक है। तो आप कुछ इस तरह से, तो कुल मिलाकर बात यह है कि आप स्टार्ट्स विथ को भी सर्च कर सकते हो और आप एंड्स विथ को भी सर्च कर सकते हो, कुछ इस तरह से एंड्स विथ जेएस, ठीक है। तो आपको एंड्स विथ भी मिल जाएगा और आप इसको जो है कुछ इस तरह से रन करो, कॉपी करके पेस्ट करो और Replit का इस्तेमाल करना चाहो तो Replit को करो और कैसे भी करके आप अपने JavaScript कोड को रन करके और इस चीज़ को एग्जीक्यूट कर सकते हो यार, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Write a program to convert a given string to lower case. यार लोअर केस में कन्वर्ट करने की बात की जा रही है, सिंपल सी स्ट्रिंग को लोअर केस में कन्वर्ट करना है और इसका आंसर मैं आपको नहीं बताऊंगा, आप मुझे बताओगे, तो इसको मैं स्किप करूंगा। Dot to lower case function के बारे में हम लोगों ने बात करी थी, बस उसको इस्तेमाल करना है यहाँ पर और कुछ नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है यार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, तो मैं यहाँ पर जल्दी से लिख देता हूँ। सबसे पहले तो इसको प्रॉब्लम वन के तौर पे मार्क कर देता हूँ, फिर यहाँ पर प्रॉब्लम नंबर टू, ठीक है, ये प्रॉब्लम नंबर टू है, फिर इसके बाद प्रॉब्लम नंबर थ्री, और प्रॉब्लम नंबर थ्री क्या है, write a program to convert. ये सिंपल है यार, सिंपल है, ठीक है। कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर मैं लिखूंगा word dot to lower case, बस काम हो जाएगा, ठीक है। तो देखो फॉक्स टू लोअर केस में थी पहले से यार, ठीक है। अपर केस में करना था, लोअर केस में करना, लोअर केस में करना था। और मैं अपर केस में करना चाहूँ तो अपर केस में भी कर सकता हूँ, टू अपर केस करके, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो ये पूरी कैपिटल हो जाएगी स्ट्रिंग मेरी, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक स्ट्रिंग दी हुई है आपको, ठीक है, और, और समझना इस चीज़ को, ये कितना बढ़िया सवाल है। और ये ये एक ऐसी चीज़ है ना कि जो यूज़ होने वाली है, आपकी लाइफ में यूज़ होगी जब JavaScript एप्लीकेशंस आप लोग बनाओगे तो। आपको एक अमाउंट दिया हुआ है, let S T R two is equal to the amount is rupees हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, प्लीज़ गिव रुपीज़ हज़ार। मैं मैं एक काम करता हूँ, जो जो स्ट्रिंग है वही लेता हूँ, प्लीज़ गिव रुपीज़ हज़ार, ठीक है। कुछ इस तरह से एक स्ट्रिंग दी हुई है और आपको यहाँ पर क्या करना है, बताना है कि अमाउंट क्या है, ठीक है। तो अमाउंट आप लोगों को बताना है क्या है। तो यहाँ पर देखो प्लीज़ गिव रुपीज़ हज़ार में से मुझे इतनी चीज़ हटानी है, ठीक है। क्या हटानी है, इतनी चीज़ मुझे हटानी है। अब क्योंकि मुझे इतनी चीज़ हटानी है, मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा S T R two dot slice, ठीक है, इसको स्लाइस करूँगा और इतनी जो स्ट्रिंग है उसकी जितनी भी लेंथ है, कितनी लेंथ होगी उसकी, होगी जितनी भी लेंथ होगी उसकी, उसमें से एक कम, ठीक है, और इसकी लेंथ। अब आप कह रहे हो क्या कर रहे हो, देखो यार ये जो स्ट्रिंग है इसकी जो लेंथ है मैं वहाँ से स्लाइस कर रहा हूँ स्ट्रिंग को एंड तक, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग, देखो ये सब चीज़ें ना ट्रायल एंड एरर से होती हैं, आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं, आप चाहो तो गिन सकते हो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, ये सोलहवां कैरेक्टर है, ठीक है। एक से स्टार्ट करूँ तो सोलहवां कैरेक्टर है, तो ज़ीरो से स्टार्ट करूँगा तो ये पंद्रहवां कैरेक्टर होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली पंद्रह भी लिख सकता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं पंद्रह भी लिख सकता हूँ। तो मैं यहाँ तो यहाँ पर पंद्रह लिख दूँ या मैं इसको ऐसे ही रन कर दूँ। तो मैंने ये ऐसे अनुमान लगाया कि एक कैरेक्टर कम कर दिया मैंने यहाँ से, और मैं यहाँ पर अगर पंद्रह लिखूँ, एक स्पेस भी आ रही है जो कि गलत है, मैं इसको ठीक करूँगा। मैं यहाँ पर पंद्रह लिखूँ अगर, ठीक है, तो क्या होगा, डॉट स्लाइस पंद्रह, और क्या मेरी अमाउंट स्ट्रिंग आ रही है, हाँ अब आ गई मेरी अमाउंट स्ट्रिंग, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्या करना था कि इसकी जो लेंथ थी वो शायद सोलह थी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, नहीं यार इसकी स्ट्रिंग, इसकी लेंथ तो पंद्रह ही है, ठीक है। तो अगर इसकी लेंथ पंद्रह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, ठीक है, तो इसकी लेंथ पंद्रह है, ठीक है। तो मुझे करना क्या है कि पंद्रह से लेकर आना है, क्या मुझे लेकर आना है पंद्रह से लेकर एंड तक की स्ट्रिंग जो कि मैंने अभी ले ली, ठीक है। बट इसका टाइप क्या होगा, अगर मैं एक बार आप लोग को और एक चीज़ पे वार्न करना चाहता हूँ कि अगर आप लोग टाइप ऑफ अमाउंट करोगे तो आपको स्ट्रिंग मिलेगी, नंबर नहीं मिलेगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, नंबर में कन्वर्ट करने के लिए इसको नंबर डॉट पार्सेंट में रैप करना पड़ेगा, नंबर डॉट पार्सेंट, ठीक है। ये मैंने आप लोग को तरीका पहले भी बताया था एक स्ट्रिंग को नंबर में कन्वर्ट करने का कि कैपिटल नंबर डॉट पार्सेंट कर दो और अब इसका टाइप नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको एक स्ट्रिंग में से एक नंबर एक्सट्रैक्ट करना है और नंबर एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप लोगों को उसको एक्चुअल नंबर में कन्वर्ट करना है, यानी कि स्ट्रिंग से नंबर में कन्वर्ट करना है, तो आप कुछ इस तरह का काम कर सकते हो। एंड आई होप कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी थी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करूँ तो try to change fourth character of a given string, were you able to do it? Very interesting question, let's do it, ठीक है। तो एक स्ट्रिंग है, ठीक है, friend is equal to Deepika, ठीक है। अब क्या करेंगे कि हम कंसोल डॉट लॉग करेंगे फ्रेंड, और आप कहोगे यार कि क्या क्या खेल रहे हो यार, फ्रेंड दीपिका ही प्रिंट करेगा यार, ठीक है, फ्रेंड जो है कोई आलिया तो प्रिंट करेगा नहीं, दीपिका ही प्रिंट करेगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर कोशिश करूँ फ्रेंड और सेकंड कैरेक्टर चेंज करना है तो वन करूँगा, सेकंड चेंज करना है ना, अरे कोई सा भी कर लो, फोर्थ करना है, ठीक है, तो थ्री करूँगा यहाँ पर मैं, और मैं यहाँ पर सिंपली लिखूँगा आर, ठीक है। क्या ये चेंज होके मुझे आर दिखा देगा यहाँ पर? नहीं। लेकिन टू माई सरप्राइज ये चीज़ एरर भी प्रिंट नहीं करती है, ठीक है, ये एरर भी प्रिंट नहीं कर रही है। तो मैं friend three is equal to R करके एक स्ट्रिंग के चौथे कैरेक्टर को चेंज नहीं कर सकता, क्योंकि स्ट्रिंग इम्यूटेबल होती हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, स्मॉल एफ में लिखता हूँ, friend is not changed because string is immutable, ठीक है, स्ट्रिंग को आप चेंज नहीं कर सकते, इसलिए फ्रेंड आपका ये जो वेरिएबल है इसके अंदर का जो कंटेंट है वो आप कुछ इस तरह से चेंज नहीं कर सकते। आप एक नई स्ट्रिंग ज़रूर बना सकते हो जिसमें कि आपका जो चौथा कैरेक्टर है वो आर होगा और बाकी D E E R I K A होगा। उसको करने के तरीके हैं, बट एग्जिस्टिंग स्ट्रिंग को चेंज नहीं कर सकते आप लोग, ये बात आप लोग याद रखना, ठीक है। आई होप समझ में आया, आई होप मज़ा आया, आई होप आप लोग इसको एक्सेस करोगे Playlist को, क्योंकि सारे कुछ चीज़ें मैं इसी में डाल रहा हूँ। यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करना, इसको यहाँ क्लिक करके सेव करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.